जय हिंद। Pak Media की नई नई लेटेस्ट वीडियोज़ देखने के लिए कृपया Dk Yadav news को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकॉन दबाएं। वीडियो पसंद आने पर वीडियोज़ को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। आइए देखते हैं वीडियो। जय हिंद, जय भारत। धन्यवाद।
हट जा, हट जा, हट, हट जा। तू कह रही है मैंने नहीं किया। मेरे सामने माहम बाजी मुझे बचा ले, ये कह रही है।
मामा जी एक एक बंदा नहीं
मुझे कह रही है बचा ले, हैं? मान के तूने किया, तूने मेरे सामने
मैंने किया है, किया है, मैंने किया है, मैंने प्रॉमिस किया है, मैं नहीं झूठ बोल रही।
क्यों किया तुमने इसके साथ?
लेकिन साथ सारे थे, आयशा लोग भी थे।
तुमने दानिश के साथ क्यों किया ये?
प्रॉमिस अब प्लीज मुझे माफ कर दिया आपने।
बाल काट इसके।
प्लीज
काट दे, थोड़े काट दे।
रुको।
काट, काट, काट।
पर तशद्दुद किया जा रहा है जिसका नाम खदीजा है। उसकी बेटी अना शेख किस तरह से इसकी शादी अपने बाप से करवाना चाहती थी।
मैं मानती हूँ, मैं हूँ, मैं हूँ, मैं हूँ।
इस मुंह से मारा ना तूने उसको, इस मुंह से लिया अना का नाम, इस मुंह से अना का नाम किस मुंह से लिया, इस मुंह से, इस मुंह से।
ये फैसलाबाद का वाक़या है, कल रात का वाक़या। एक बड़ा अमीर आदमी है जिसका नाम बताया जाता है शेख दानिश है। वो एक लड़की मेडिकल कॉलेज की है, उसके साथ कोई शादी की बात करना चाह रहा है।
वीडियो बना, थले रख, थले रख, थले रख, थले रख, वीडियो बना।
जूती पे जुबान लगा।
ये अना की जूती पे जुबान लगा।
जुबान नजर आनी चाहिए तेरी।
हाँ। सारे से माफी मांग। सॉरी कर, सॉरी कर।
जुबान नहीं आ
अना कर, अना सॉरी।
सॉरी अना, सॉरी अना।
नहीं, मुंह नहीं लगा सर।
जुबान लगा।
सॉरी अना, सॉरी अना।
जुबान, जुबान।
सॉरी अना।
ये शेख दानिश नामी दरिंदा ये फैसलाबाद से ताल्लुक़ रखता है और इसका ताल्लुक़ किस सियासी जमात से है, मैं ये तफसीलात भी आपके सामने रखूंगा। और इन लोगों के हवाले से ये पूरा वाक़या आखिर है क्या, कब से शुरू हुआ, क्या हुआ और इस वक्त क्यों ये एक टेस्ट केस बन चुका है। और ये सिर्फ एक वाक़या नहीं है, अब ये एक पूरा पेंडोरा बॉक्स खुलेगा और किस तरह से शेख दानिश के हवाले से जो तफसीलात इस वक्त हमारे पास आ रही हैं, ये असल कहानी तो एंड पर कुछ और निकली है, ये असल मामला तो कुछ और निकला है और ये पूरी की पूरी सिचुएशन अब बड़ी अलार्मिंग होती जा रही है। इस हवाले से कुछ तफसीलात मैं आपके सामने रख देता हूँ। नाज़रीन कराम, ये फैसलाबाद के एक मेडिकल कॉलेज में डेंटिस्ट्री की तालिबा है खदीजा। ये एक यतीम बच्ची है, ये अपनी माँ के साथ रहती है और इसके दो भाई हैं। इसके दोनों भाई इस वक्त मुल्क से बाहर मेहनत मजदूरी कर रहे हैं, पैसा कमा रहे हैं अपने घर का खर्चा चलाने के लिए।
और इसकी दोस्ती हुई आज से तीन साल पहले, साल 2019 में अना शेख नामी एक लड़की से, और ये इसकी क्लास फेलो थी।
बस चल उठ, खड़ी हो।
अब अब बंद इबरत का निशान।
अब बंद कर दे, अब बंद कर दे।
और अना शेख जो है ये बेटी है फैसलाबाद के एक नाम निहाद अमीरो कबीर शख्स और दरिंदे शेख दानिश की। अब मामला यहाँ तक नहीं है, इसने इसके साथ दोस्ती की और ये इसी तरह लड़कियों के साथ दोस्ती करती थी। और ज़ाहिरी बात है जब ये अपने घर लेकर जाती होगी तो वहाँ पर आलीशान बंगला, पैसे पैसे की फरावानी, गाड़ियाँ, नौकर चाकर, इन सब चीज़ों से मरूब भी करती होगी। अब ये जो शेख दानिश है इसके हवाले से मैं आपको ये बता दूं कि ये एक इंतहाई घटिया और थर्ड क्लास किस्म का आदमी है। और इनके हवाले से फैसलाबाद के लोग और ज़राए जो हमें बता रहे हैं वो ये बता रहे हैं कि ये ख़ानदान जो है ये साथ ही बैठ के बेटी के साथ और सबके साथ बैठ के ये शराबें पी रहे होते हैं, इनके अंदर कोई वो फैमिली वैल्यू सिस्टम तो नहीं है। और ये जो इसकी बेटी अना शेख है ये भी कोई दूध की धुली हुई नहीं है। इसकी जो बेटी है अना शेख ये भी एक तरह की अपने बाप के लिए सप्लायर है। और इसी तरह से ये मामला बढ़ा और ये जो अना शेख है इसकी दोस्ती हुई खदीजा से, इनका घर आना जाना हुआ। और ये जो दरिंदा है शेख दानिश, इसकी गंदी और गलीज नज़र पड़ गई इस बच्ची पर जिसका नाम खदीजा है। अब इसने इसे तंग करना भी शुरू कर दिया मुख्तलिफ तरीकों से। इन्फ्लुएंशियल बंदा है, पैसे वाला आदमी है। और इसके हवाले से वैसे मैं आपको ये भी बता दूं कि ये जो शेख दानिश है इसका एक्सपोर्ट इंपोर्ट का बिजनेस है और ये शक्ल से ही घटिया आदमी लगता है और ये ताकत के नशे में, दौलत के नशे में सरमस्त है। और ज़ाहिरी बात है होना भी चाहिए, बिल्कुल बनता है शेख साहब आपका, क्योंकि इस मुल्क के अंदर तो कानून मकड़ी का जाला है, इसमें छोटे मोटे कीड़े मकोड़े तो फंस सकते हैं, आपकी तरह के बड़े जानवर तो इस मकड़ी के जाले को फाड़ के निकल जाते हैं। कानून तो आपकी बांदी है। अभी भी आप देखिएगा इस मामले के अंदर क्या होगा। उस्मान मिर्ज़ा वाले केस में जिस तरह से प्रेशराइज किया गया वो किसी किसी से ढका छुपा नहीं है। अब मामला बड़ा ख़राब है ये। अब ये जो शेख दानिश है इसके हवाले से इसके घर के मुलाजमीन जो हैं उनके हवाले उनका भी ये दावा है और वो ये कहते हैं कि ये आदमी जो है ये तो अपने घर में मुलाजमाओं को नहीं छोड़ता, दस बारह साल की बच्चियों को नहीं छोड़ता ये आदमी, ये ऐसा गंदा आदमी है। और इसके हवाले से मैं आपको ये भी बता दूं कि ये जो शख्स है ये ज़ाहिरी बात है फैसलाबाद में इन्फ्लुएंशियल है। इसके कुछ पोस्टर्स भी सामने आए हैं जो ये लगाता था पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के हक़ में और राणा सनाउल्लाह साहब की कैंपेन में, ऊपर राणा सनाउल्लाह साहब की तसावीर तो नीचे इसकी तसावीर भी। तो इसका ताल्लुक़ ये भी बताया जा रहा है कि नून लीग के साथ बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं और वफाक में चूँकि वफाकी वज़ीर दाखिला है राणा सनाउल्लाह साहब, तो इस चीज़ को अब ज़रा जहन में रखना होगा। ऑल्दो पंजाब में तो पीटीआई की गवर्नमेंट है और अब ज़ाहिर बात है हम इन्हें भी एहतसाब, इन्हें भी कसूरवार ठहराएंगे अगर इन्होंने इस केस के अंदर कोई इधर उधर की बात की। अब
डेफिनेटली उनका को हो सकता है आपस में पहले कोई आना जाना भी हो। उस शेख दानिश की मुबैना तौर पर जो उसकी बेटी है उसका भी उस लड़के से कोई ताल्लुक वास्ता है, या वीडियो देख रहे हैं, और भी बहुत कुछ हुआ होगा बीच में, लेकिन उस लड़की ने इनकार किया, शादी से इनकार किया शेख दानिश की, जो उसके बाप की उम्र का है। तो उन्होंने क्या किया, वो उसको पकड़ के लाए, उसको मारा पीटा, उसके बाल काट दिए, उसकी ये जो सारी जो ये भवें आप इन्हें कहते हैं ये काट दी। उसके बाद क्या किया, उसको कहा कि ये जो जूते हैं तुमने, उसने कोई उसकी उनकी उसकी बेटी के, शेख दानिश की बेटी के बारे में जो उस लड़की की सहेली थी उसके बारे में कोई बात की होगी, या शेख दानिश को क्योंकि इनकार किया था तो उसने जो हमें आप तस्वीरें देख सकते हैं कि उस लड़की से कहा कि ज़बान निकाल कर ये लिक करो, इसको चाटो, जूतों को चाट के माफ़ी मांगो। उस लड़की का जो भाई है जिसका नाम हसन बताया जा रहा है सोशल मीडिया पर जो आया है, उसको उसके भाई के सामने ये सब मामला हुआ, उसकी वीडियो बनाई गई, उसकी वीडियो बना के उसको अपलोड खुद किया। आप ये देखें कि ये वीडियो कहीं से थर्ड पार्टी से लीक नहीं हुई, उसने उन्होंने खुद बनाई ये वीडियो। और ये मैं बहुत सारी चीज़ें मैं पूरी उसके बाद <clears throat> इसको वो वायरल करते हैं। यानी आप ये देखें कि आज 2022 में अगस्त में वो लोग अपने आप को इतना ताकतवर समझते हैं, वो कहते हैं कि अब हम इसकी तशहीर करेंगे कि ये इस लड़की को हम इस तरह से उसको जलील करेंगे, उसकी भवें कटी हुई, वो माफिया मांग रही है, जूते लिक कर रही है। मैं और फिर मैं जो अगली बड़ी बात जो आपको मैं दिखाना चाहता हूँ, मैं किसी को कोई इसमें मुर्द इल्ज़ाम नहीं ठहरा रहा, लेकिन ये जो करने वाले लोग हैं ये इतने बाअसर लोग हैं, ये इतने ताकतवर लोग हैं, ये कहते हैं कि ये सिस्टम इन्हें सपोर्ट करता है, इस सिस्टम को चलाने वाले इनकी मदद से सिस्टम को चला रहे हैं। ये मैं आपको एक पोस्टर दिखा रहा हूँ जिसमें आप देख रहे हैं कि राना सनाउल्लाह को ये मुबारकबाद दे रहे हैं शेख साहब, इनकी तस्वीर लगी हुई है। आप इनकी फेसबुक पे चले जाएं, सोशल मीडिया अकाउंट्स पर चले जाएं, बड़ा ओपन है ये। ये मैं ये नहीं कह रहा कि राना सनाउल्लाह ने ये जुर्म कराया, मैं ये कह रहा हूँ कि ये उन ऐसे सियासतदानों की मदद से ये हमेशा अपने जराइम पर पर्दा डालते हैं, बचते रहते हैं, उनकी फंडिंग करते हैं, उनकी फाइनेंस करते हैं। और इलेक्शन कमीशन सबसे बड़ा मुजरिम है हमारा, क्रिमिनल इलेक्शन कमिश्नर, जिसने कभी ये नहीं देखा कि ये जो एमएनए बना है इसने कितने रुपए इलेक्शन कैंपेन पर खर्च किए, कहाँ से वो आए। ये ब्लैक मनी, ये चोरों की मनी, ये इस इन जैसे शेख दानिश जैसे जो मुबैना तौर पर क्रिमिनल लोग हैं, बेस्ट एक्सपोर्ट का बताया जाता है कि ये कोई मालिक है, और ये इन्हीं की मदद से ये हुक्मरानी में आते हैं और फिर इनको सपोर्ट करते हैं।
अगर इनको ये यकीन हो कि ये कोई जुर्म करेंगे और इनको एक सज़ा मिलेगी तो ये कम अज़ कम उस जुर्म को किसी पर्दे में करने की कोशिश करें, छुप के करने की कोशिश करें। इस सारे केस में वीडियो इन्होंने खुद बनाई।
अच्छा जी, उसके बाद इनका क्या मामला हुआ कि इन्होंने उनके घर पर धावा बोला, उसके भाई पर भी तशद्दुद किया, इस बच्ची जो है इस पर तशद्दुद किया। और इस वीडियो के अंदर देखा जा सकता है कि उससे कहा गया कि जूते चाटो अना के, और जुबान निकाल के चाटो, जुबान नजर आनी चाहिए, पूरी जुबान निकालो और जूतों की बैक साइड भी चाटो। उसके बाद इसके बाल काटे गए, इसकी भवें मुंदी गई, इसके आईब्रोज जो हैं वो शेव किए गए। उसके बाद आप इस शेख दानिश की हिम्मत चेक करें, जिस घर में इसकी बेटी मौजूद थी उसी जगह से उसकी दोस्त को लेकर ये कमरे में जाता है, वहां पर उसे नीम बरहना करता है और उसके साथ ज्यादती की कोशिश करता है। ये इनका सिस्टम है, फैमिली वैल्यू सिस्टम भी इनका। और इनकी ये जो झूठी अनाएं हैं ना, यहां से आप अंदाजा लगा रहे हैं। खैर बेटी सप्लायर है, उसे नहीं पता इससे पहले वो क्या करता रहा है, बाप उसका क्या गंद करता रहा है।
दोस्तों, ये सिर्फ इस्लाम में होता है, बाप की उम्र की बेटी, बेटी की उम्र की लड़की से बाप शादी कर लेता है। एक एक आदमी दस दस शादी कर लेता है। ये सिर्फ इस्लाम में और पाकिस्तान में होता है। आपने देखा कि किस तरह से लड़की के साथ हैवानियत की सारी हदें पार कर दी गई, किस तरह से लड़की को अल्लाह का नाम लेने पर भी उसके बाल काट दिए गए। ये इंसानियत नहीं, ये कोई जान जानवर ही कर सकता है। ये पाकिस्तान में आजकल खुद की लड़की सुरक्षित नहीं तो विदेशी कहाँ से होंगे। आपको पता होगा कि कल भी पाकिस्तान में आज़ादी के, पाकिस्तानी की आज़ादी के दिन दो लड़कियों के साथ किस तरह की हैवानियत की गई। थोड़े दिन पहले अमेरिकन ब्लॉगर के साथ गैंग रेप किया गया। ये सब पाकिस्तान में होता। पाकिस्तान की दुनिया, पाकिस्तान दुनिया में शर्मसार होता जा रहा है। आपकी क्या राय है कमेंट में ज़रूर शेयर करें। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें। जय हिंद।